आज EPS के उपर discussion होगा और यहां पर I am told that NHIDCL, Hydle Power Projects and Municipality, Municipality के जो स्टाफ से वर्कर्स उनको आज बुलाया गया है because this is the target population और जो हमारा workforce है, इसमें जितने भी देपार्टमेंट के जिम्मेदारियां होती हैं और इंसेंटिस प्रवाइड करने होते हैं, वो आपको सारे बीडेस में बताए जाएगे इसको प्रोग्राम है इसको हम कहते हैं नीधी आपके निकट, ये आज साइबल्तीनियस ली इस्तवार में हो रहा है, आज यहां पर जो सिकंड प्रोग्राम है वो दुरस्टी में भी होगा, इसको हो सकता है हमारे ओनेबल मिनिस्टर वहाँ पे क्यूंकि दो बज़े से एक मीटिंगे वो अड्रेस करें, तो यहां पर जो आप लोगों को बुलाने का मक्सद यह है कि जितने भी casual workers हैं, कास कर मुनिस्टिपैलिटी के अंदर, जितने भी हमें casual workers हैं, we would talk and discuss and modalities for all, हम निकालने हैं कैसे, जिस भी बैट पर में, अगर GPF नहीं है, हमारा एक्ट है, पी EPF का benefit नहीं है, या कोई pension scheme नहीं है, वहां पर EPF लागो हो, अच्छा है, वो कोई भी महत्मा हो, अच्छे जाकी लोगों को बहुत अच्छे समझ में आया है, मैंने बहुत सी बातें बताने की कोशिश की, तो I am really thankful to, जेवाज जी कि आपने इतना बड़ी आयो जन कर, I am really thankful to the entire team, आप जो भी हम से और यूद के लिए और EPF हो से related कहीं भी कभी कोई जुर्वत हो, so we will be ready and we will send that team. इसके अंटर बहुत सारे ये provisions हैं और जो main जो है, ये तीन schemes है, जैसा कि इसर ने भी बताया है, चेप करना ये सब चीजे है, वहाँ पे provide की जाती है, ये रिवान सपोर्टर, EPF, IJMS.gov.in, जो कि मैं पहले भी बता रहा था, इसके तूप कोई किसी भी तरीके से, किसी भी employee क सब्सक्राइब कर सकता है, तो वो महाँ पे शेयर कर सकता है, विजिस थाइंग और पर पेसेंटली हैं, हमारी टीम के साथ मैं दो दिन के दोरे पे किस्तवार जिले आया हूं, जिले में आया हूं, यहां पे बहुत से पावर प्रोजेक्स चल रहे हैं और कल हम थे किरू प् सब्सक्राइब की चिनाव वैली पावर प्रोजेक्स लिमिटेड जो है, इनका काम चल रहा है और में कॉंट्रेक्टर है, पटेल कंपनी और बहुत से इंप्लॉईज जो है, कॉंट्रेक्टर के थ्रू लगाए गए हैं, उनको हमने उनकी बाते सुनी और उनके डीटेल्स इसलिए यह चेक किया कि यूनिवर्सल अकाउंट नंबर दिया गया है कि नीवर्कर को यह पाया गया कि कई वर्कर ऐसे हैं जो खासकर ठेकेदार के बाध्यम से लगे हैं, उनको पी एफ नंबर यूए यूएन बताना यह जरूरी है उस पारे में हम हिदाय हिदायत दे के जाएंगे यहां से आज जो निदी आपके निकट है इसमें आपके डीसी साफ देवान श्यादव जी उन्होंने बहुत अच्छा आयोजन करवाया उनके सयोग से नोडल ऑफसर मिस्टर इम्रान और यहां पर डियाई यो जो हैं मिस्टर कुलदीब यह लोग भी मौजूद थे पीएफ की तरफ से हमारे जो नोडल ऑफसर है विपिन कुमार जो इनफोर्समेंट अफसर है उन्होंने एक प्रेजंटिशन दिया प्राविदेंट फंड पेंशन स्कीम इंशोरेंस स्कीम के बारे में बताया कि यहां के जितने भी वरकर हैं पूरे जमू कश्मीर और ल 5 लाग, 6 लाग, 7 लाग ऐसे करके इंशोरेंस का बेनिफुट दे चुके हैं जहांपे की डेथ केसे हो गए हैं बहुत से प्रोजेक्स में कई बार अनफॉर्चनेट इंसिडेंस हो जाते हैं और वरकर्स की डेथ हो जाती है जैसे की खुनी नाला में टनल कोलैप्स का केस थ से उनकी जब मृत्य हो गई आसामी एक उस केस में भी कंपनी ने क्योंकि दोनों वरकर्स को प्रविडेंट फंड और पेंशन दोनों स्कीम का बेनिफिट दिया हुआ था मेंबर बनाया हुआ था उस परिवारों को उनके दोनों परिवारों को लाइफ लॉंग पेंशन है बिद्वा को वह और बच्चों को भी तो दो बच्चे एड़ टाइम पेंशन पाते हैं यह बहुत इंपॉर्टन स्कीम है इसका बेनिफिट यहां पर किस्टवार जिले में जितने भी प्राविट स्कूल से वह आज बहुत से लोग मौजूद थे चीफ एजुकेशन अफस हम अभी आपके चेट के डी सी हैं और अधी और जो संबधित अधिकारी हैं उनसे चर्चा करके इस बारे में एक एक मोडालिटी इसमें फाइनलाइज करेंगी कैसे प्राविटेंट फंड का लाब सभी जो व्यक्ति हैं जो इलिजिबल इंप्लाइज हैं उनको दिया जा सक कि वो अपने आज जांच करवाएं कि कॉंट्रेक्टर्स ने जो जो मेजर कॉंट्रेक्टर्स हैं उन्होंने जो सब कॉंट्रेक्टर्स अपॉइंट के हुए हैं एक्चली प्राविडेंट फंड भरने की लाइबिलिटी प्रिंसिपल इंप्लाइर की होती है तो जिन लोग में काम अगर आप करवा रहे हैं तो ठीक नहीं है किसी वर्कर के साथ कोई घटना हो जाएगी तो उसको सोशल सेक्योरिटी का बेनिफिट एपीफों के माध्यम से दिया जाएगा अंडर इंप्लाइज पेंशन स्कीम 95 इंप्लाइज डिपॉजट इंग लेंक्ट इंशोरेंस काम इसकी जाच भी करते रहेंगे समय समय पर कल जो वर्कर का हमने डेटा लिया है उसको अपने कारयाल से हम आभी जाच कर रहे हैं कि कितने वर्कर ऐसे हैं इनको पी अफ का लाब नहीं दिया जा रहा है कंपनी इसको भी अडवाईज किया गया है और चिनाब वैली के जो ना के हैं कि रूप प्रोजेक्ट के उनको भी बोल दिया गया है बाकी जो दूसरे प्रोजेक्ट हैं उनके वर्कर्स का भी एक मीटिंग होगी उनके अधिकारियों की और जो हम सबादो बजे आज दुलस्ती जो एक्जेकेटिव ट्रेनिंग सेंटर है वहां पर एक जो नोडल अफसर हैं इम्रान और खुल्दीब जी उनका सब का बहुत आभार व्यक्ट कर रहा हूं की इपीफों की स्कीम्स के परचार परसार में जिला प्रसाशन ने और बाकी यहां के नागरिकों ने बहुत से योग दिया धन्यवाद असलाम लेकुम नाजरीन में आप अपनी खुबसूरत आवाज में नाथ रिकॉर्ड करके वीडियो इस नमर पर भीज़ें याद रखे कि आप अपना वीडियो बनाते वाकत मुबाइल को इस तरह से रखें तो चल्दी कीजिए आप अपना वीडियो बनाके या तो वर्टस पर या टेलीग्राम पर हमे डिखाते रही है तो जल्दी से इस नमर पर भीज़ेते हैं